आप देख रहे हैं दखल न्यूज वीडियो कॉन्फरेंसिंग की दोरान 36 गड़ के मुखे सचेव आरपी मंजल ने प्रधानमंत्री को जानकारी दी कि 36 गड़ प्रदेश में 446 पुलिस थाने हैं इस पुलिस थानों को कम्प्राइज करके 446 में से 437 को ऑनलाइन किया जा चुका है इसमें से 9 थाना पहुँच विहीं छेतर में हैं जिसमें से 4 इस महीने में ऑनलाइन हो जाएंगे राज में 27,000 पुलिस कर्मियों में से 26,500 पुलिस कर्मियों को Crime and Criminal Network and System के अंतरगर ट्रेनिंग दी गई हैं प्रधान मंत्री ने इस पूरी ववस्था को जाना और चतिसगर पुलिस के इस प्रयास की प्रिशनशा की चतिसगर पुलिस ने CCTNS से प्रदेश के थानों में दर्ज होने वाले अपराद को ऑनलाइन करने की ववस्था की है Citizen Portal के माध्यम से घरवेठे अपराद की इस्तिती की जानकारी ले सकते हैं इससे नाकेवल पुलिस के कामकाज में परदर्शिता आएगी बहीं आम आदमी को आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी के लिए पुलिस स्टेशन का चक कर काटने से मुक्ति मिल जाएगी पुर्व मुख्यमंत्रे दिगविजे सिंग ने कहा कि भारत के सम्विधान के मूल भावना शोशिल जस्टिस की है समान अधिकार की है हर धर्म और हर जात के लिए है C.A. की आवशक्ता क्या थी केंद्र किस को नागरिक्ता दे ये अधिकार है ये कानून इसलिए लाया है कि इन्हें देश के अलपसंख्याकों को जराना है N.R.C. को असम में लागू कर गल्ती हुई फिर देश में लागू करने के बात कर रहे हैं ग्रहमंद्रिया में शाहा और खुद जूद बोलते हैं और इस बात को दावे से बोल रहा हूँ कि देश का हिंदू, मुसलिम और सिख इसाई राष्ट भक्त है भाजपा के राष्ट वाद का मापदंड सही नहीं है मैं इस बात को दावे के साथ कह सकता हूँ इस देश का हर हिंदू मुसल्मान से किसाई राश्ट भक्त है लेकिन जो माबदंड आप लोगों ने तेय किये हुए है मेरा सिधा आरोप अमिर्शा जी पर है प्रधान मंत्री जी मोधी जी पर है कि आपका जो माबदंड है राश्ट भक्ती का और देश द्रोई का वो दूशेत है कॉंग्रिस निता दिगविजा सिंग ने कहा मोधी सरकार में इंटेलिजन्स फेलियर की जाच नहीं होती है आज के समय एक वर्ग को टार्गेट किया जा रहा है देश के सभी धर्म के लोगों ने आजादी दिलाई देश की अनेकता में एकता देश की पहचान है जिसे मोधी शहा बिगाड रहे है आज देश का आलपसंख्यक डरा हुआ है वो राजनितिक दल और पुलिस से निराश है वो अदालत की तरफ देख रहा है आज देश के लोगों में इसको लेकर रोश है सीए के खिलाफ आज पूरा आंदोलन महिलाओं और बच्चों के हाथ में चला गया है मैं इसके खिलाफ प्रदेश में दौरा करूँगा देश में सनातनी परंपरा को जिंदार रखा जाएगा हम लोग प्रदेश में दौरा करेंगे और भी जो लोग जो बुनियादिये तौर्थ से सामप्रदाइक सद्भाव में विश्वास रखते हैं हम लोग जाएगे लोगों को समझाएगे और हिंदू-मुसल्मान एकता के लिए जीजान लगाएगे उसी तरह से जिस तरह से महात्मा गांधी ने हिंदू-मुसल्म एकता के लिए लड़ाई लड़ी थी हम चिंता नहीं करते हो सकता हम पर हमला सागर के दलित युवग धन प्रसाद अहिरवार की इलाज के दौरान मौत हो गए मिता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव ने इन सब के लिए कमनला सरकार को दूशी ठाराया है गोपाल भारगव ने कहा कि आखिरकार मधिवदेश में शाषन प्रशाषन की लापरवाही ने सागर के दलित युवग धन प्रसाद अहिरवार की जान ले ली समय रहते कमनला सरकार अगर दलित युवग की सुद्ले लेती तो आज उस युवग की जान बचाई जा सकती थी भारगव ने कहा वोटोगी तुश्टी करण के कारण एक विशीश वर्ग पर कारवई ना किया जाना दुखल है उन्होंने म्रतक युवग के परिवार के किसी एक सदस्य को सरकारी नौकरी और आर्थिक साहिता देने की मांग की है कोई कोशिश नहीं की सागर में जब मेडिकल हास्पिन था तब मैंने फॉन करके कहा इसको भॉपाल शिप करो जब भॉपाल आया तो मैं भॉपाल उसको हमिदी आस्पिताल देखने के लिए गया अपने कारी कर्ताओं के साथ में उसके पिताजी से ही मिला पीगलत ब्यक्त करके सभी प्रेस के साथियों को मीडिया को भी इस घटना की जानकारी लेगी लेकर मुझे कहते हुँ दुख है कि तमाम कोश्चों के बावजूद भी और सरकार को आगाह करने के बावजूद भी उससे दलती वक्त के लिए बचाय नहीं जा सका इसमें सरकार की शाशन की प नहीं हो सकता लेकिन यह है एक प्रकार से उनके लिए तात्का लग राहत होगी गौरतलब है कि दले की युवक का सागर में अपने परोसियों से जगरा हुआ था मृति युवक के परिजन उने आरोप लगाया था कि आरोपी राजी नमा करने के लिए उन पर दवा बना रह काहिरवार की मृति पर परिवार के प्रती शोग संवेजना प्यक्तिटी है और परिवार को हर संभव मृद्ध के मृद्धेश दिये हैं मध्यप्रदेश में गरीब किसान परिशान थे और उन्होंने बहुत चोटे से अंथर से सत्ता कीचावी कॉंग्रेस को सौब दी कॉ प्रोखिमंत्री शिवराज सिंग और बीजेपी की विदाई और कॉंग्रेस और कमलनात की अगवाई में सबसे निचले तक्के को सबसे पहले लाब मिलेगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ कर्जमाफी का मामला तमाम खामियों में फस गया अब तक किसान का ना तो दो लाग का कर्जमाफ हुआ और ना गरीब गुर्पों के लिए कोई योजना धरातल पे आए जो योजनाय चल रही थी वो और बंद हो गई ऐसे में किसान अलग-अलग तरहां से अपने पीड़ा का इजहार कर रहे हैं अब फिर एक परिशान किसान का गीच सामने आया है जिसमें जिए सारी चलाना पड़ेगा वामा सिवी राज तुमको आना पड़ेगा आना पड़ेगा बंद योजनाय तुमको आना पड़ेगा चलाना पड़ेगा मामा सिवी राज तुम को आना पड़ेगा आना पड़ेगा ना बोनस समर्थन ना करजा की मापी बड़ी हो रही है ना इनसापी ना बोनस समर्थन ना करजा की मापी बड़ी हो रही है ना इनसापी ओ किसानों कहा की तुम को दिलाना पड़ेगा दिलाना पड़ेगा बंद योजनाय सारी चलाना पड़ेगा चलाना पड़ेगा मामा सिवी राज तुम को आना पड़ेगा इस गीत को गाने वाले किसान का नाम अनूप दुबे है और यह देवास के खातेगाओं इलाके के मंदलेश्वर गाओं का रहने वाला बताया जाता है अनूप अपने खेतों पर से ही किसानों की समस्यां और उनके दुख दर्द को गीतों के जरिये सबके सामने लाते हैं इस से पहले भी उन्होंने मुख्यमंत्री कमलनाथ से निवेदन करते हुए एक गीत बारल किया था जिसके जरिये पहली बार मध्यप्रदेश के किसानों की पीड़ा आम लोगों तक पहुची थी यह सब जाहिर करता है कि भोपाल बे बैठे अफसर और सकतारूल पार्टी के नेता जो कहते हैं और बताते हैं मैदानी हकिकत ठीक इसके विप्रीथ है अगर ऐसा नहीं होता तो किसान को सरकार का शोगीत नहीं गाना पड़ता राजगर में कलेक्टर निधी निवेदिता के थपड़कान पर विवादि ठिपड़ी से नाराव करमचारी संगठन में पूर्वर राजमंतरी बद्री लालियादर के खिलाव मोर्चा खोड़ दिया है करमचारी संग ने कलम बंद कर हर्टाल की खोशना की साथ की काली पत्ती बान कर विरोज जताया है जिले के पठवारी संग, आराई संग, नगरपाली का करमचारी संग, जिले के CMO, टिप्ची कलेक्टर, तैसिलदार, नायाब तैसिलदार, सहित आदी संग हर्ताल पर चले गए हैं गौरतलव है कि राजगड में सीए का समर्थन कर रहे भाजपा के कारिकरताओं के साथ पुलिस और प्रशाशन द्वारा मारपीत की गई थी, जिसके बाद कलेक्टर निधी निवेदिता पर कारवाई को लेकर भाजपा ने सभाकाय जन किया था, जिसमें पूर्व राजमत्र बद्रिला यादाव ने कलेक्टर महिला के खिलाप अशोभनियत्ति पड़ी की थी, जिससे राजगड जिले के करमचारी और अधिकारी खासे नाराज हैं। इसलिए आज इस मंच से मैं आप सब का अवान करती हूँ कि मेरे साथ में हमारे आंगनवारी कारे करताओं, साहिकाओं के संबान की रक्षा के लिए आप इसका पुरजोर विरोध करें और जो भी इसके लिए दोशी लोग हैं उन पर नियम आनुसार कारेवाई के लिए हमा किलाओं का साथ दे धन्यवाद जिन्हें जन्ता ही पसंद नहीं क्या सत्ता का नशा इतना सर चड़ गया है कि उन्हें अपने आस पास कैमरे भी दिखाई नहीं देते हैं आपके मंत्री कमलेश्वार पटेल ने तो हद ही कर दी अपनी ही पत्रकार वारता में मदद मांगने आई रोती बिलखती महिला को खुद ही धक्के देकर बाहर का रास्ता दिखा दिया ये सत्ता का नशा नहीं तो क्या है दरसल मध्यप्रदेश के पंचायत एवं ग्रामीर विकास मंत्री कमलेश्वार पटेल आज अपने एक दिवस ये प्रवास पर वीवा पहुंचे जहां पर पत्रकार वारता के दौरान उनसे मिलने एक महिला पहुंची रोती बिलखती वो मदद की गोहार लगा रही थी मगर बजाय मदद के मंत्री ने उसे ठक्के देकर कक्ष से बाहर निकाल दिया आपको बता दे कि ये महिला मुन्नी पटेल रीवा नगर निगम में माली के पद पर पदस्थ है इसका आरोप है कि निगम अधिकारी के द्वारा इसे प्रताडित किया दा रहा है और अधिकारी के द्वारा इसकी पंखा रोक दी गई है जिसकी शिकायत को लेकर आज महिला मंत्री के पास पहुची और तब मंत्री ने उसकी समस्याओं को सुने बगेर उसे बाहर का रास्ता दिखा दिया हाला कि मंत्री ने महिला से बाद में मिलने को कहा परन्ति बाद में मंत्री जी कहां मिलते हैं कि नारा करके निकल गए और महिला को अंदेखा कर दिया हाला कि महिला ने पूर्व में भी मंत्री से मुलाकात की थी जिस पर उन्होंने समस्या का निराकरण करने का आश्वाशन दिया था मगर अब तक उसकी समस्या का निराखरण नहीं हो सका और उसी को लेकर वो महिला आज फिर मंत्री के पास पहुची थी हमारी समस्या अभी हम साड़े चार साल तक करूं मिस्रा के हाँ खाना बनाए फिर इनकी लड़की और ये गाली के लहुच किये हम ऐसा आते थे राउंड से तो हराम खोलना लाएक बेखूप ये महिला ऐसे करती चुप चाप साहीं लेते थे कुछ नहीं बोलते थे फिर ये हम हम इतना गंदा गाली दीए याव हम क्या बताइग पे उसके बाद हम जब्से में भी खाना बनाने गए तर उस दिन हमां जानती थी ऑनमां जानती में पार्क में गए हो ऐसे रोते तो इस एंजजडादा करें काहर रो रहु है मुन्नी था हम बतां दादा इसे-से हाल ही है अरू मिसरा के दारा यह सब्पतादिकार रही है यह आए समय सबाजीतिया प्रभार पाएन मंत्री जी बॉले हमो रहा काम हो रहा बस मंत्री जी उस दिन भी ररवीबार को बॉले हो रहा काम अयक्ठे मेरा काम पद और सत्ता हासिल होते ही नेताओं की चाल धाल भाशा बदल जाती है वे जनता को प्रजा और खुद को राजा समझने लगते हैं मगर 36 कर के स्वास्थ मंतरी का विवहार इसके बिलकुल उलट है वे स्तरगुजा के राजा हैं लोग उन्हें बाबा साहब कहकर सम्मान देते हैं वे सबसे लोप्री और चहते नेता हैं मगर इसलिए नहीं कि वे राजा हैं बलकि इसलिए कि वे बेहत सहज हैं बेहत साधारन और सरल व्यक्तित्व के धनी हैं। वे जहां जाते हैं वहां उनका एक अलग व्यक्तित्व देखने को मिलता है। अभी कुछ दिन पहले उनका पिठ्थुल खेलते हुए वीडियो खुब वारल हुआ था। वे स्वास्थ मंत्री हैं और स्वस्थ भी हैं। दोड़ते हैं साइकिल भी चलाते हैं। अभी हाल ही में जब टी एस सिंग डेव के बंगले पर कुछ महिलाएं अपनी समस्याओं को लेकर नीचे वैठी उनका इंतजार कर रही थी। जैसे ही उनको इस बात की जानकारी मिली वे सभी आपचारिकताओं को नजर अंदास करते हुए सीधे उनके पास चले गए। मंत्री जी को अपने दीच आया देखकर ये महिलाएं असहज होती इसके पहले ही टी एस सिंग डेव वहीं जमीन पर पालती मार कर बैठ गए और करीब एक घंटा उसी स्थान पर एक एक कर उनकी समस्याओं को सुना। मंत्री ने वहीं अपने स्टाफ को बुलाया और इन महिलाओं की समस्याओं के समाधान के निर्देश भी दिये। मंत्री ने सही ठहराया और कहा कि भाजपा के पूर्व दो विधायकों पर दसो आपराधिक मामले दर्ज हैं। हाला कि दिगविजय सिंग ने ये नहीं बताया कि कॉंग्रेस के कितने नेताओं पर कितने आपराधिक मामले दर्ज हैं। अकेले मध्यप्रदेश चुनाव में उमीदवारों के वारे में Association for Democratic Reformers की एक रिपोर्ट के अनुसार चुनाव में खड़े 17% से ज्यादा प्रतियाशी दाकी है। चुनाव आयोग को दिये घुष्णा पत्र की माने तो सबसे ज्यादा कॉंग्रेस ने 48% दाग्यों को ठीक दिये थे। जनसंख्या नियंतरन को लेकर सिंग ने कहा कि RSS के लोग इस बात को भूल जाते हैं कि जनसंख्या गरीबी से जुड़ी हुई है। गरीब आदमी और गरीब परिवार के यहां हमेशा अधिक बच्चे मिलेंगे। पढ़े लिखो के यहां कम बच्चे मिलेंगे। उन्होंने केरल का उधारन देते हुए कहा कि केरल में मुसल्मानों की संख्या काफी है लेकिन वहां जनसंख्या नहीं बढ़ रही और बिहार और यूपी में जनसंख्या बढ़ती जली जा रही है। दिगविजा ने कहा कि आप पता लगा लो हिंदू के यहां ज्यादा बच्चे हैं या मुसल्मानों के यहां। आरेसेस के लोग जो हैं इस बात को भूल जाते हैं कि जनसंख्या गरीबी से जुड़ी हुई है। गरीब आदमी और गरीब परिवार के यहां आपको हमेशा अधिक बच्चे मिलेंगे। पड़े लिखों के लिए यहां कम मिलेंगे। मैं उधारन केरिला का आपको देता हूँ। यहां केरिला में मुसल्मानों की संख्या काफी है। लेकिन वहां जन्संख्या नहीं बन रही है। और बिहार और यूपी में जन्संख्या बढ़ती चली जा रही है। आप इटार सी भी पता लगा लों कि हिंदूों के जादे हैं बच्ची हैं कि मुसल्मानों की यहां बच्ची हैं। प्रमीन सोमानी अप्रहंट को सुलजाने में पूलिस के पसी ने छूट गये। पूलिस कप्तान का कहना था कि अप्रहंट करता काफी शातिर थे इसलिए फूफू कर कदम रखना पड़ रहा था। डीजीपी और डीम अवस्थी ने बताया कि आज जन्वारी को प्रमीन सोमानी का सिलतरा छेतर से अप्रहंट हुआ इस घटना से प्रदेश भर में संसनी फैल गई थी अप्रहंट करता तक पहुचने के लिए रहपूर से उत्तर प्रदेश के प्रताप गड़ जिले के अंत टीवी कैमरे से पुलिस क्लू मिलता गया उसके बात पुलिस की एक फैटीन तुरंट उत्तर प्रदेश के लिए रवाना कर दी गई इनके जो साती हैं इन्होंने जितनी प्रोफेशनल ढंक से कभी हम लोग दिल्ली और बंबई पुलिस को काम करते आपने भी सुना होगा देखा होगा उससे कहीं कम ये काम नहीं था जो सरगना था उसका नाम पप्पु चोधरी है और उसने इस वारदात को अंजाम दिया थ के करीब 2000 ट्रेन के टिकेट तथा डेड़ 1000 फ्लाइट के टिकेट की जाच की पुलिस सुत्रो के अरुसार दोंदे कला निवासी अनिल चौधरी का क्लू मिला उसके बाद पुलिस को सुमानी को अपरहन करता के चंगुल से छोडाने में सफलता मिली अपरहन करता इतने करत ने गज सब्तहा सलक सुरक्षा पकवड़ा 2020 में यातायाद पुलिस द्वारा किये गए बिभिन जागरुकता कारिकरमों का फोटोग्राफ से जाइजा किया आई जी ने प्रति दिन के कारिकरम की गद्विदियों का सिलसले वार निरिक्षर किया मीटिंग में आई जी ने चलित LED वेन में रूट सेफटी से संबंदित वीडियो भी देखे और जिला पुलिस और ट्रैफिक द्वारा चलाए जा रहे यातायाद कैंपिन की प्रशिन शाकी आई जी शेखर शेहर में स्वचिता को लेकर नगर निगम कमिशनर के आगरह पर नगर निगम पहुचे इस दोरान उन्होंने स्वचिता की तारीफ की और इसके लिए कमिशनर को बढ़ाई दी विजली के बिल की वसूली के लिए गंजबसोदा चेतर के गाउं में जाने वाले करमचारियों से अकसर अभधरता मारफीट की खटनाय सामने आती हैं इसी को देखती हुए विजली कमपनी ने वसूली टीम के साथ बंदूगधारी जवान तैनात किये हैं ताकि करमचारियों के साथ कोई वारदात ना हो कमपनी को गंजबसोदा संभाग में करीब एक अरब आठ करोड रुपे के बिल वसूलना है बीते एक महा में एक करोड एक्क्यासी लाख रुपे की वसूली की जा चुकी है कमपनी ने तीन टीमें बनाई हैं जो शहरी और ग्रामेंट छेतर में वसूली कर रही हैं ग्रामेंट छेतर की टीमों के साथ ये जवान जाते हैं बिजली वितरन कमपनी के उप महा प्रवंधक रामपाल सिरसाथे ने कहा गर्ण वसुदा संभाग में उपभोकताओं से एक अरब 8 करोड रुपे वसूलना हैं जिसमें से 1 करोड 81 लाख रुपे वसूले जा चुके हैं वसूली के दोरान कई जगा विवात के स्थी बनती थी इस बार सुरक्षा की दर्ष्टी को लेकर से एफ के दो गर्ण मेंड मिले हैं जो वसूली टीम के साथ अलग अलग दिन जाते हैं शतरपुर में प्रशाशन ने एंटी माफिया अभ्यान के तहट दो जगाहों पर कारवाही की और अवैध रूप से बनाई जा रही बिल्डिंग को जमीन दोस कर दिया पहली कारवाई बाहराज कॉलेच के तिगड़े पर सरकारी जमीन पर बनी दो मंजला बिल्डिंग पर कि गई जिसको जेसी भी मशीन की मदद से गिरा दिया गया बताया जा रहा है कि करोण रुपे की इस जमीन को जालसाजी करके बिल्डिंग का निर्मार किया जा रहा था जिसे प्रशाशन ने गिरा दिया दूसरी कारवाई प्रशाशन ने सटाई रोट पर बनी मंडी में की जहाँ अतिक्रमन करके अवेद दुकानों का निर्मार किया गया था अवेद दुकानों को हटाने के लिए मंडी सचिव काफी समय से प्रयास कर रहे थे प्रसाशन्क ने इस पर कारवाई करते हुए धुकानों को तोड़ दिया इस दौरान भारी पुलिस बल मौके पर मौझूद रहा प्रसाशन्क ने इस दौरान भारी पुलिस बल मौके पर पुछा गया कि वह तंकी पर क्यों चड़ा है तो उसने युनिवर्सिटी पर आरूप लगाते हुए कहा कि वह युनिवर्सिटी में प्हडी में एड्मिशन लेना चाहता है लेकिन नाम विटिंग में है चात्र का आरूप है कि उसका नाम लिस्ट में दसवे नंबर पर है पर युनिवर्सिटी प्रसाशन ने उसके नीचे नंबर वालों को एड्मिशन दे दिया है खैर पुलिस ने समझाईश देकर चात्र पंकच को सकुशलनी जोता लिया प्रसाशन ने यह कारवाई अवेद शराब के कारोपार में लिपत लोगों के खिलाब विशेश अभियान के तहट की पुलिस प्रसाशन ने अवेद शराब कारोबारियों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है पुलिस अधिक्षक अनुराग सजानिया के निर्देश पर यह अभियान चलाया गया पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर चिंगुवा मेले के पास एक बिलेरो से 18 पेटी शराब की जब्त की पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्श कर लिया है सामने से गाड़ी जिसको हम लोगों ने रोगना प्रयाश किया लेकिन वो ना रुकते हो गाड़ी भाग के लिए उसका हम लोगों ने फीचा किया तो चिंगुवा एक मेल लगता है तरी माता मंदर के पास में बहां पर एक गट्टे के पास हो लोग अपने गाड़ी सिंगुवा के परसिया में ग्राम दमुवा के इस महुआ के पेड तक लोग पहुचने लगे हैं पिछले कुछ दिनों से यह अवाह चल रही है कि बहुआ का ये पेड आपके बारे में बहुत कुछ बताता है इस पेड के नीचे या पेड के तने पर हाथ रखे तो विद्य दर्द पूरे होने वाले हैं ये खबर जंगल में आग की तरह फैल रही है और लोगों का इस पेड तक पहुचने का सिलसला शुरू हो गया है ग्राम दवुआ के बीच नजदिक में मौहा के पेड पेड पे शिव संकर भोले नात पिर्कट हुआ दो दराज से आये आदमी लोग चूने से ही हाँ दीरे-दीरे सरख रहा परैसानी हट रहा परैसानी हटाने के लिए आते कौन सा पेड है मौहा क्या कोई भी परैसानी द जंगलों में देखने को बिला था उसके बाद बन विभाग को लोगों के जंगल में आवजाही पर रोक लगानी पड़ी दमवा में भी पिछले कुछ दिनों से इस खबर के फैलने के बाद बड़ी संख्या में महिलाएं और चात्र चात्राइं यहां पहुँचकर अपने दुख दूर करने के जतन कर रहे हैं इस पेड की लोग बाकाइदा पूया करते हैं और फिर अपनी हतेनियों को आजमाते हैं लोग इसे इश्वर का चमतकार मान रहे हैं अपनी फिल्म पंगा के एक प्रमोशन इविंट में कंगना से पूछा गया कि निर्भिया के दोशियों को फासी देने में हो रही देरी पर आप क्या कहेंगी इस पर अभिनेतरी ने कहा यह बहुत दुख़त है सोचिए निर्भिया के माता-पिता पर क्या गोज़र रही हो लोगों को माफी के सवाल पर कंगना ने कहा कि जो माफी की बात करते हैं वो खुद बलातकारी प्यदा करते हैं उस लेडी को उन लड़कों के साथ चार दिन जेल में रखो, उनको रखना चाहिए, उसको जरूरत है, कैसी ऐसी ओरते होती है, जिनको बड़ी दया आती है, और ऐसी ही ओरतों की कोक से ऐसे निकलते हैं, दैशी दरिंदे, ये भी किसी कोक से निकले हैं, उनी की कोक ऐसी होती ह जो ऐसा सोचती है जिनको सिंपतियात ये प्यार आता है इन पे डैशियों पे खुनियों पे निरभ्या केस के चारों दोशियों विनेश शर्मा मुकेश सिंग पवन गुपता और अक्षे सिंग के खिलाफ डैथ वारंट चारी हो चुका है लेकिन तै नहीं है कि उन्हें दिये गए समय पर फासी होगी या नहीं क्योंकि दोशियों के वकील अपने अधिकारों का इस्तमाल करते हुए एक के बाद एक याचिकाय दायर कर देरी कर रहे हैं इससे पहले पटियाला हाउस कोट ने 22 जनवरी को फासी की तारीख तैकी थी लेकिन मुकेश सिंग की दया याचिकार राष्टवती के पास लंबित होने के कारण आदेश का बालन नहीं हो सका ऐसे में कंगना रनोत के बयान से निर्भया की मा आशा देवी की उस मांग को बल मिला है जिसमें उन्होंने कहा था कि चारो दोशियों को एक फरवरी को एक साथ फासी दी जाना चाहिए मेरभ्या की मा का कहना है कि वे साथ साल से न्याय के लिए संख़श कर रहे हैं लेकिन अब तक अदालतों में जो कुछ हुआ है उससे तो उन्हें लगता रहा है कि उन्हें परिशान किया जा रहा है संखीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूट मीती तक दखन नियूद, आप क्या है? आप देख रहे हैं दखन नियूद